आज हम बनाएंगे shadiyon में मिलने वाला स्टार्टर Basa fish, वो भी Oyster Souce के मैरिनेशन के साथ, जो shadiyon का ही टेस्ट देता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है Basa fish, फ्रोज़न था ये तो क्लीन था एकदम, बिल्कुल कुछ क्लीन करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, फिर भी मैंने सादे पानी से इसे वॉश कर लिया। अब हम इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। अ, जितने भी पीसेस में आपको कट करना है आप इसे कट कर सकते हैं, स्क्वायर शेप में कट करें। और उसके बाद हम इसको करेंगे मैरिनेट कुछ सॉसेस के साथ, और इसका जो मेन इंग्रेडिएंट होगा सॉस का वो होगा Oyster Souce. तो ये ऐ-, कुछ ऐसे पीसेस में मैंने इसे कट कर लिया है। अब हम इसे मैरिनेट करेंगे। सबसे पहले इसमें नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार। मैंने यहाँ पे एक चम्मच के करीब, छोटा चम्मच था उससे मैंने नमक ऐड किया है। काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। सॉस ऐड करेंगे जिसमें हम मैंने एक छोटे चम्मच के करीब सोया सॉस ऐड किया है। सोया सॉस की क्वांटिटी, अ, मतलब इतनी ज़्यादा नहीं रखनी है, एक छोटा चम्मच ही रखना है। उसके बाद चिली सॉस ऐड करेंगे इसमें। अच्छा, तो जैसी जितनी आपके पास fish है उस हिसाब से सॉस की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। केचप इसमें ऐड किया है एक छोटे चम्मच के करीब, और ये है Oyster Souce, ये भी मैंने एक चम्मच ऐड किया है। इसमें मैंने थोड़ा सा विनेगर भी ऐड किया था, वो मैंने डालना भूल गई वीडियो, तो वो सब करके अच्छे से इसको मैरिनेट कर लेना है, मिक्स कर लेना है। सारा जो सॉस वगैरह है ना वो कोट हो जाए। कोट होने करने के बाद इसमें हम, अ, बाइंडिंग के लिए मैं दो चीज़ इसमें ऐड करूँगी। तो सबसे पहले इसमें मैंने ऐड किया है मैदा, एक, अ, बड़ा चम्मच मैदा ऐड कर लेंगे और एक छोटा चम्मच कॉर्नफ्लावर ऐड करके अच्छे से इसे कोट कर लेना है। मिक्स कर लें, सारा कोट कर लें और इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख दें। मैरिनेशन प्रोसेस बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि यही आपके fish को अंदर से एकदम सॉफ्ट बनाएगा। ये इतनी अच्छी टेस्टी बनेगी ना, अंदर से एकदम सॉफ्ट रहेगी और बाहर से एकदम क्रिस्पी, बिल्कुल वैसे जैसे आप shadiyon में खाते हैं। आधे घंटे हो गए थे, यहाँ पे मैंने ब्रेड क्रम्ब बना लिया था। आप चाहें ना तो इसमें अंडा भी ऐड कर सकते हैं कोटिंग के लिए, लेकिन मैंने अवॉइड किया था। इस सबको अच्छे से कोट कर लेंगे सारे पीसेस को। आप चाहें तो ऐसे कोट करके ना फ्रिज में भी रख सकते हैं। रात में खाना है तो दिन में भी आप बना के रख सकते हैं। गेस्ट के लिए बना रहे हैं तो ऐसे कोट करके आप रख दें और जब गेस्ट आए तो फ्रेश आप इसे fry करके दें। अच्छा, गरम-गरम ही ये बहुत ही अच्छी लगती है खाने में, तो जब खाने के लिए बैठे ना उससे थोड़ी देर पहले आप इसे fry करें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। बनाना कितना ज़्यादा आसान है और fry करना भी बहुत ज़्यादा आसान है। तो चलिए, ये हो गई थी सारी कोट और मैं इसे एक एक करके पैन में ऐड कर रही थी। हम इसे शैलो fry करेंगे। शैलो fry करेंगे तभी ये क्रिस्पी बनेगी। आंच को ना मीडियम रखना है। हम इसको ऐड कर रहे हैं। बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाती है। मुझे दस मिनट से कम ही लगा था इसको बनाने में, क्योंकि इतने जल्दी बन के रेडी हो गई थी। क्योंकि मैरिनेट किए तो अंदर से पूरा सॉसेस था और बाहर से पूरी क्रिस्पी बन के रेडी हुई थी। तो एक तरफ से ना ये जब अच्छे से पूरा हो जाएगी ब्राउन, ब्राउन करना है हमें, एकदम लाइट ब्राउन नहीं, थोड़ा सा डार्क रहे तो ये अच्छा लगता है। इतना भी ज़्यादा डार्क नहीं कि काला हो जाए।
उसके बाद आ, मैंने इसे फ़्लिप करना है। अच्छा, फ़्लिप करने के लिए ना मैं अभी फ़्लिप कर रही थी तो थोड़ा सा कोटिंग निकल गई थी। उसका रीज़न ये था कि ये अच्छे से नीचे से पकी नहीं थी। फ़्लिप करने से दो मिनट पहले ना आँच को आप तेज़ कर लीजिए तो कि कोटिंग वगैरह बहुत अच्छे से पकड़ ले। फिर उसके बाद फ्लिप करें, इसको अच्छे से पलटा ले। अब सारे पीसेस को ना धीरे धीरे मैंने पलटा लिया था, कर लिया था। तो हुआ क्या था कि अंदर से इतनी सॉफ्ट बनी थी और बाहर से क्रिस्पी। खाने में ना इसका मज़ा बहुत ज़्यादा था। आप एज ए स्टार्टर अपने फैमिली को सर्व करें या कोई गेस्ट को सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगेगी और सब लोग बहुत तारीफ़ करेंगे। एक बार ऐसे बना के ज़रूर देखिएगा, बड़ा मज़ा आएगा आप लोगों को। तो ये थी shadiyon में मिलने वाली Basa fish स्टार्टर के तौर पे जो दी जाती है और हम सब इंजॉय करते हैं। चलिए जी, तो ये था आज का वीडियो। आई होप सो अच्छा लगा होगा। लगा है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एंड अल्लाह हाफिज़।